Hello friends, welcome to my channel top personalities. Friends, आज हम बात करेंगे sanjay gandhi जी के बारे में। जी हाँ, sanjay gandhi जी से जुड़े हुए एक किस्से के बारे में हम आपको बताएंगे। एक तेईस साल का लड़का जिसने अपनी माँ को एक आइडिया शेयर करते हुए कि मैं देश की पहली जनता कार का निर्माण करूँगा। माँ ने अपने बेटे के कार निर्माण के लिए सरकारी कंपनी के गठन का प्रस्ताव रख दिया और मारुति मोटर्स लिमिटेड कंपनी अस्तित्व में आई। जब 28 का हुआ तो कहा कि माँ, मैं इस देश की सारी समस्याओं को हर लूँगा। तमाम दिग्गज मंत्री से लेकर संतरी तक उसके सामने हाथ बांधे खड़े नजर आए। देखते ही देखते महज 33 साल की उम्र में वो सियासत की धुरी बन गया। इस नेता के बारे में कई किस्से हैं और कहानियां हैं और साथ ही कहा जाता है कि उसे उड़ना बहुत पसंद था। केवल सियासत में ही नहीं बल्कि हवा में भी। सियासत की एक फ्लाइंग में भी खतरनाक हद तक जोखिम लेने का ऐसा शौक कि चप्पल में ही प्लेन उड़ाना, हवा में कलाबाजियां खाना उसका पसंदीदा शगल बन गया। लेकिन उसका यही शौक एक दिन उसकी ज़िंदगी का आखिरी सबब भी बन गया। 1980 में भरी एक उड़ान उसकी आखिरी उड़ान साबित होती है। हम बात कर रहे हैं indira gandhi के छोटे बेटे sanjay gandhi की। 23 जून 1980 को indira gandhi के छोटे बेटे sanjay gandhi की ज़िंदगी की आखिरी सुबह सफदरजंग एयरपोर्ट के रनवे से sanjay gandhi ने ठीक सात बजकर अट्ठावन मिनट पर उड़ान भरी। sanjay gandhi आसमान में सुबह की सैर करना चाहते थे, लेकिन उनकी ये उड़ान अधूरी रह गई। वो सफदरजंग के रनवे पर वापस कभी नहीं लौटे। sanjay gandhi के ज़िंदगी से जुड़े जितने किस्से मशहूर हैं, उतनी ही उनकी मौत को लेकर भी कई सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी सामने आई है। आज हम आपको sanjay gandhi की जीवन और मौत से जुड़ी उन्हीं कहानियों के बारे में बताएंगे। सियासत की तरह ही फ्लाइंग में भी खतरनाक हद तक जोखिम लेने की आदत थी sanjay gandhi को। rajiv gandhi जहां विमान उड़ाने के तमाम नियमों का पालन किया करते थे, वहीं sanjay gandhi प्लेन को कार की तरह उड़ाया करते थे। तेज़ हवा में कलाबाजियां खाना उनका शौक था। 1977 से ही गांधी परिवार के करीबी रहे धीरेन्द्र ब्रह्मचारी एक ऐसा टू सीटर विमान पिट्स एस टू ए इम्पोर्ट करना चाहते थे, जिसे खासतौर पर हवा में कलाबाजियां खाने के लिए बनाया गया था। मई 1980 में भारत के कस्टम विभाग ने इस विमान को भारत लाने की मंजूरी दी थी। आनन फानन में इस विमान को असेंबल करके सफदरजंग हवाई अड्डे दिल्ली फ्लाई क्लब में शामिल कर लिया गया था। sanjay gandhi पहले ही दिन उस विमान को उड़ाना चाह रहे थे, लेकिन पहला मौका फ्लाइंग क्लब के इंस्ट्रक्टर को मिला। sanjay ने पहली बार 21 जून 1980 को इस नए पिट्स विमान पर अपना हाथ आजमाया।
उस वक्त संजय गांधी अमेठी से सांसद थे और एक महीने पहले ही कांग्रेस के महासचिव बनाए गए थे। मगर संजय को अपनी सत्ता और ताकत के लिए इन पदों की कोई ज़रूरत नहीं थी। वे सब जानते थे कि पिछले पाँच साल से वही कांग्रेस के सर्वे सर्वा थे। तेईस जून 1980 सुबह के वक्त प्रधानमंत्री indira gandhi के घर से एक हरे रंग की मेटाडोर गाड़ी बाहर निकली, जिसमें indira gandhi के छोटे बेटे 14 दिसंबर 1946 को जन्मे संजय गांधी चला रहे थे। बताया जाता है कि संजय जल्दी में घर से निकले और मां को बाय भी नहीं बोला। तीन महीने दस दिन का बेटा वरुण सो रहा था। पत्नी मेनका उसे संभालने में लगी हुई थी। संजय एक किलोमीटर दूर सफदरजंग एयरपोर्ट पहुंचे। यहां दिल्ली फ्लाइंग क्लब के चीफ इंस्ट्रक्टर सुभाष सक्सेना उनका इंतजार कर रहे थे। कलाबाजी खाने के लिए मुफीद लाल इंजन वाला एयरक्राफ्ट पिट्स एस टू ए तैयार खड़ा था। संजय गांधी सियासत की तरह फ्लाइंग में भी खतरनाक हद तक लापरवाह और जोखिम लेने वाले थे। वो अक्सर सुरक्षा नियमों को तोड़ दिया करते थे। कुछ दावों के मुताबिक संजय गांधी ने अपने बड़े भाई की कॉकपिट में प्लेन उड़ाते समय उचित जूते पहनने की सलाह को भी नज़रअंदाज कर दिया था। rajiv gandhi ने कई बार संजय गांधी को प्लेन उड़ाने के दौरान जूते पहनने की सलाह दी थी, लेकिन उन्होंने किसी की नहीं सुनी। संजय गांधी के बड़े भाई rajiv gandhi ने उन्हें पिट्स प्लेन उड़ाने से मना भी किया था, क्योंकि संजय गांधी के पास प्लेन उड़ाने का बहुत खास अनुभव नहीं था। संजय गांधी के पास प्लेन उड़ाने का बस 300 से साढ़े तीन सौ घंटे का ही अनुभव था। rajiv gandhi पर आयोजित एक फोटो प्रदर्शनी पर बनाए गए पाँच मिनट के वीडियो में कांग्रेस नेता rahul gandhi ने इस बात का जिक्र भी किया था। rahul gandhi ने कहा कि उन्हें, यानी कि संजय गांधी को वह प्लेन नहीं उड़ाना चाहिए था, लेकिन उन्होंने उड़ाया और वही हुआ जो उड़ाने का अनुभव न होने पर होता है। आसानी से खुद की जान ली जा सकती है। सुबह सवा सात बजे के करीब कैप्टन सक्सेना पिट्स के अगले हिस्से में बैठे और संजय ने पिछले हिस्से में बैठकर कंट्रोल संभाला। संजय ने सुरक्षा नियमों को दरकिनार करते हुए रिहायशी इलाके के ऊपर ही तीन लूप लगाए। उससे भी कुछ मिनटों के बाद उनका नियंत्रण खत्म हो गया और फिर घर घर की आवाज़ करता हुआ डिप्लोमेटिक एनक्लेव में संजय गांधी के घर से कुछ ही मिनटों की एरियल दूरी पर पिट्स क्रैश कर गया। कहा जाता है कि उस दिन यूपी के मुख्यमंत्री राजा साहब यानी कि विश्वनाथ प्रताप सिंह indira gandhi से मुलाकात के लिए उनके निवास स्थान पर आए हुए थे। तभी इंदिरा के सहायक आर के धवन को ये बोलते हुए सुनते हैं कि बहुत बड़ा हादसा हो गया। बस इतना सुनते ही बिखरे हुए बालों में ही indira gandhi बाहर निकली और घटनास्थल की ओर रवाना हो गई। मौके पर एम्बुलेंस और एयरक्राफ्ट पहुंचे और डालियां काटी गई और विमान के मलबे के बीच से संजय और सुभाष के शरीर को निकाला गया।
भाजपा के राज्यसभा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने साल 2021 में कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष और संजय की भाभी सोनिया गांधी को निशाना बनाते हुए संजय गांधी की मौत को लेकर एक नया दावा किया। द वीक की रिपोर्ट के अनुसार स्वामी ने आरोप लगाया कि तत्कालीन सोवियत संघ ने सोनिया को लाभ पहुँचाने के लिए संजय की मौत की साजिश रची थी। उन्होंने इस बारे में ट्वीट करते हुए लिखा कि आखिरकार टीडीके को फ़ायदा पहुँचाने के लिए सोवियत संघ ने उनके विमान में एक रिसाव को ठीक कर दिया और उनकी जीवन लीला समाप्त कर दी। विमान अशोका होटल के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गया, लेकिन विस्फोट नहीं हुआ। क्यों? टीडीके एक संक्षिप्त शब्द है जिसे स्वामी ट्विटर पर सोनिया गांधी को संदर्भित करने के लिए उपयोग करते हैं। स्वामी ने पहले आरोप लगाया था कि सोवियत संघ और सोनिया गांधी की मिली भगत थी। 2019 में उन्होंने दावा किया कि सोनिया गांधी ने उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा से स्वर्ण मंदिर पर हमला करने का आग्रह किया था। उन्होंने ट्वीट किया कि स्वर्ण मंदिर में ऑपरेशन पाकिस्तान के खिलाफ हमारी रक्षा के लिए हमें यूएसएसआर पर अधिक निर्भर बनाने के लिए एक सोवियत संघ की साजिश की थी। वरिष्ठ पत्रकार और लेखक तवलीन सिंह ने अपनी किताब दरबार में लिखा है कि जो रिपोर्टर घटनास्थल पर पहुँचा था उसे हादसे को लेकर तमाम कहानियाँ सुनाई। कहा जाता है कि मां indira gandhi दुर्घटना के चंद मिनट के बाद ही वहां पहुँच गई थी और इसके साथ ही वो संजय गांधी की जेब में कुछ तलाश रही थी और बाद में वापस लौट गई। ये भी कहा जाता है कि indira gandhi एक बार फिर उस जगह गई जहां संजय का विमान दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। कहा गया कि संजय की घड़ी और चाबियों का गुच्छा ढूँढने गई थी। उस घड़ी में स्विस बैंक का अकाउंट नंबर था। इसके साथ ही अफवाहों में तो indira gandhi को रुमाल में लपेट कर कुछ दिए जाने की बात भी रही है, लेकिन कभी इसकी पुष्टि नहीं हुई। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें। Thanks to all, thanks for watching. अगर चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें।